तो भाई आज हम बात करेंगे जुलाई मंथ के सॉफ्टवेयर अपडेट्स के बारे में। और एक बात, इनमें कुछ अपडेट्स आपको Stable भी देखने को मिलेंगे एंड कुछ अपडेट्स आपको बीटा भी देखने को मिल सकते हैं। एंड Realme ने 15 जुलाई तक किस किस डिवाइस में ऑफिशियली जो अपडेट्स हैं वो रिलीज कर दिए हैं, पूरी जो डिवाइस लिस्ट है वो आपके साथ शेयर करेंगे। एंड 15 जुलाई तक किस किस सिस्टम एप्लीकेशन का जो ऑफिशियल अपडेट्स है वो आपको देखने को मिला, पूरी जो लिस्ट है वो भी आपके साथ आज की इस वीडियो में शेयर करेंगे। एंड साथ में Realme ये किस किस डिवाइस में अभी तक Android 13 का जो अपडेट है वो देखने को मिला, पूरी जो लिस्ट है वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। तो वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होगी, वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक वॉच करना। एंड इस टाइप की वीडियो अगर आपको फ्यूचर में और चाहिए तो नीचे आपको लाल का बटन देखने को मिलेगा, सब्सक्राइब कर लेना। इसी के साथ बेल आइकन को आप लोग ऑल पे प्रेस कर सकते हो। इस वीडियो के ऊपर 500 लाइक्स का टारगेट रखते हैं, आई होप आप लोग कंप्लीट करवा दोगे। सो लेट्स बिगिन. अब दोस्तों अपडेट्स की जितनी भी ऑफिशियल इंफॉर्मेशन है वो आपको Realme की official software and driver update जो वेबसाइट है इसके ऊपर देखने को मिल जाएगी। आपको यहाँ पर Realme के स्मार्टफोन, Realme के टीवी एंड Realme के लैपटॉप के जो अपडेट्स हैं वो देखने को मिल जाएंगे। लेकिन इसके बारे में बता करके मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, हम सीधा बात करेंगे ऑफिशियल सोर्स के बारे में। तो ये रहे Realme कम्युनिटी के official administrator VK Prabhat and Ayushi ma'am, and यही आपको अपडेट्स के बारे में जो सबसे पहले इंफॉर्मेशन है वो प्रोवाइड करवाते हैं। तो सबसे पहले बात कर ली जाए Stable Update के बारे में, तो Stable अपडेट्स के अंदर Realme ने फाइनली Realme 9 4G के अंदर जो सेकंड अपडेट है जुलाई मंथ का वो रिलीज कर दिया है। Realme C30 को भी जुलाई मंथ का जो Stable Update है वो ऑफिशियली देखने को मिल चुका है। इसी के साथ Realme C15 Qualcomm edition को भी जुलाई मंथ का जो ऑफिशियल Stable Update है वो Realme ने रिलीज कर दिया है। एंड साथ में अगर आप लोग Realme C25 device use करते हो तो इसको भी ऑफिशियली जुलाई मंथ का जो Stable Update है वो देखने को मिल चुका है। And finally Realme GT Neo 2 5G को भी जुलाई मंथ का जो Stable Update है वो ऑफिशियली Realme ने रिलीज कर दिए हैं। एंड इसी के साथ Realme ने Realme Narzo 50A के अंदर भी जुलाई मंथ का जो ऑफिशियल Stable Update है वो रिलीज कर दिया है। Realme C35 को भी ऑफिशियली जुलाई मंथ का जो Stable Update है वो देखने को मिल चुका है। एंड इसी के साथ अगर आप लोग Realme C25 device use करते हो तो इसको भी ऑफिशियली जुलाई मंथ का Stable Update Realme ने रिलीज कर दिया है। एंड Realme GT2 Pro के अंदर भी आपको जुलाई मंथ का Stable Update जो है वो देखने को मिल चुका है। साथ में Realme Narzo 50 में भी आपको जुलाई मंथ का जो Stable Update है वो Realme ने रिलीज कर दिया है। Realme 8i को भी जुलाई मंथ का जो Stable Update है वो देखने को मिल चुका है। इसी के साथ Realme Narzo 50 5G को भी जुलाई मंथ का जो Stable Update है वो देखने को मिल गया। एंड Realme 9 4G में भी आपको जुलाई मंथ का जो Stable Update है वो Realme ने रिलीज किया है। साथ में Realme Narzo 30A में भी आपको जुलाई मंथ का जो Stable Update है वो ऑफिशियली Realme ने प्रोवाइड करवा दिए हैं। तो फाइनली अभी तक Realme ने सिर्फ इन्हीं डिवाइसेस के अंदर आपको जो ऑफिशियल Stable अपडेट्स हैं जुलाई मंथ के वो रिलीज किए हैं। अब दोस्तों बात की जाए बीटा अपडेट्स के बारे में तो Realme ने जुलाई मंथ के अंदर फाइनली Realme C31 में जो अर्ली एक्सेस के फॉर्म थे Android 12 के वो रिलीज कर दिए हैं। एंड Realme Narzo 50A Prime में भी आपको Android 12 के जो अर्ली एक्सेस है वो Realme ने ऑफिशियली रिलीज कर दिए हैं। साथ में Realme C35 में भी आपको Android 12 के जो अर्ली एक्सेस हैं वो देखने को मिल चुके हैं। एंड Realme 9i में भी आपको जो ओपन बीटा के एप्लीकेशन थी वो Realme ने जुलाई मंथ के अंदर रिलीज कर दिया। बाकी और भी बहुत सारे डिवाइसेस में जो आपको बीटा अपडेट्स हैं वो देखने को मिले हैं। इनकी जो लिस्ट है वो मैं आपके नीचे डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा, आप जाकर के चेकआउट कर लेना कि आपके डिवाइस में बीटा अपडेट आया कि स्टेबल अपडेट आया है, ये आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हो। तो भाई अब बात की जाए Android 13 के अपडेट को लेकर के कि Realme के किस किस डिवाइस में अभी तक Android 13 का जो अपडेट है वो Realme ने प्रोवाइड करवा दिया है। इंडिया के अंदर अभी तक सिर्फ Realme GT2 Pro के अंदर ही आपको Android 13 का जो अपडेट है बीटा वो देखने को मिले हैं, लेकिन चाइना के अंदर Realme GT2 Pro and Realme GT Neo 3 इन दोनों डिवाइसेस के अंदर इंटरनली Android 13 के जो अपडेट की बीटा टेस्टिंग है वो Realme ने स्टार्ट कर दिया है। एंड मेरे हिसाब से लगभग आप लोगों को अगस्त के एंड में जाकर के इंडिया के अंदर और भी डिवाइसेस में Realme जो Android 13 के अपडेट्स हैं उनकी टेस्टिंग स्टार्ट कर देगा। तो भाई अब बात की जाए सिस्टम एप्लीकेशन के अपडेट्स को लेकर के कि Realme ने जुलाई मंथ के अंदर किस किस सिस्टम एप्लीकेशन के जो अपडेट्स हैं वो प्रोवाइड करवाए हैं। बट उससे पहले आपको इतना बताना चाहता हूं कि Realme ने जुलाई मंथ के अंदर Android 13 के जो सिस्टम एप्लीकेशन है वो भी प्रोवाइड करवाई हैं। अब अगर आपको भी Android 13 की सिस्टम एप्लीकेशन या सिस्टम एप्लीकेशन के लेटेस्ट अपडेट चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको Realme system app update Telegram channel का लिंक देखने को मिलेगा, इसको जाकर के ज्वाइन कर लेना। आपको यहाँ पर Realme, Oppo and OnePlus की जितनी भी ऑफिशियल सिस्टम एप्लीकेशन के अपडेट्स हैं वो सबसे पहले देखने को मिल जाएंगे। आपको Android 13 का म्यूजिक प्लेयर, Android 13 का कैमरा एप्लीकेशन, Realme UI 5.0 का स्मार्ट असिस्टेंट, थीम स्टोर, साथ में setting, photos application, internet, my file, game assistant, AOD, system launcher, game space, file manager, AOD, साथ में बहुत सारी Realme, Oppo and OnePlus device की जो सिस्टम एप्लीकेशन के अपडेट्स हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगे। साथ में जितनी भी Android 13 की एप्लीकेशन है वो सबसे पहले आपको इसी Telegram Channel में देखने को मिलती हैं। तो मेक श्योर आप लोग जाकर के इस Telegram Channel को ज्वाइन कर लें। आपको यहाँ पर हर एक सिस्टम एप्लीकेशन का जो ऑफिशियल अपडेट्स है वो सबसे पहले देखने को मिल जाएगा। फाइनली दोस्तों इतना इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, नीचे आपको लाल कलर का बटन देखने को मिलेगा, चैनल को भी आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि हमें जल्दी से अपनी 1 लाख की फैमिली कंप्लीट करनी है और उसे कंप्लीट करने के लिए आप सबकी हेल्प चाहिए, क्योंकि आप सबकी हेल्प के बिना कुछ भी पॉसिबल नहीं है। तो हम मिलेंगे आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।